नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। लोग हमेशा कंफ्यूजन की स्थिति में रहते हैं कि पहले ग्राउंड बीम दिया जाए या फिर दोस्तों प्लिंथ बीम से काम स्टार्ट करवाया जाए, लेकिन आज के वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपका ये डाउट बिल्कुल हमेशा के लिए गायब होने वाला है। क्योंकि आज मैं आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों, जो लोग ग्राउंड लेवल पे कोई बीम नहीं देते हैं उनका आगे चलकर क्या हाल होता है, ये आप इस वीडियो में भली भांति देख सकते हैं। एक जगह की ये बात नहीं है दोस्तों, हर जगह आप देखेंगे दोस्तों तो बीम के नीचे में, चूंकि बीम के नीचे में ब्रिकवर्क को सपोर्ट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ मिट्टी है जो कि कायदे से लूज होती है, मौसम के अनुसार इसका स्ट्रेंथ बदलता रहता है, बरसात में ये खुद ब खुद दोस्तों ईंट को लेकर के नीचे धंसती रहती है। तो इसलिए आपको हमेशा गांठ बांध लेना है दोस्तों कि आपको सबसे पहले आंख बंद करके बिल्कुल जो है वो ग्राउंड बीम देना है। वो ग्राउंड बीम कहाँ देना है? ज़मीन से लगभग दोस्तों छः इंच नीचे आपको ग्राउंड बीम देना है। अगर आप चाहते हैं कि फ्यूचर में किसी भी प्रकार का आपको कोई दिक्कत ना आए तो आप सबसे पहले ग्राउंड बीम दिलवाइए। क्योंकि दोस्तों बीम के नीचे में अगर ये ब्रिकवर्क आपका ध्वस्त होता है तो साथ ही साथ जो मिट्टी दोस्तों भरा गया है रूम के अंदर में, वो भी क्या होगा कि वो भी दोस्तों धीरे धीरे बाहर आना स्टार्ट हो जाएगा। और ऐसे में क्या होगा दोस्तों कि आपका जो फर्श लगाए हैं आपने, आपने जो टाइल्स लगवाया है वो फिर दोस्तों टूटना स्टार्ट हो जाएगा और आपको बहुत सारे पैसे खर्च करके फिर से दोस्तों जो है वो कुछ ना कुछ उपाय करके दीवार की मरम्मत करवानी होगी, ज़मीन में फिर से दोस्तों मिट्टी भरना होगा और उसके ऊपर दोस्तों टाइलिंग वगैरह करना होगा। तो लाखों रुपए की चपत दोस्तों ऐसे ही आपको जो है वो खर्च करने पड़ सकते हैं। तो इसलिए ये कंडीशन कभी मत आने दे अपने एरिया में, ठीक है। हमेशा दोस्तों ग्राउंड बीम पतला ही सही, चार इंच का एक बैंड भी दिलवा सकते हैं नीचे में, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा कि प्लिंथ लेवल पे एक और बीम भी दिलवाना होगा। नहीं तो दोस्तों अगर ग्राउंड बीम दिलवा देते हैं सही तरीके से, उसके बाद दोस्तों दो अढ़ाई फीट के ऊपर में प्लिंथ लेवल आता है तो सिर्फ डीपीसी से काम चला सकते हैं और तीन साढ़े तीन फीट की ऊंचाई आ जाती है दोस्तों, तो ग्राउंड बीम के साथ साथ प्लिंथ बीम भी आप दिलवा सकते हैं। ऐसे क्या होगा दोस्तों, इनिशियल में मतलब पहले तो थोड़ा सा खर्च आपको लगेगा कि एक्स्ट्रा हो रहा है, लेकिन दोस्तों आप हमेशा के लिए निश्चिंत हो जाएंगे। आप देख सकते हैं हर जगह कमोबेश यही स्थिति आपको इस घर में देखने को मिल रही है। तो ऐसे काम से बिल्कुल आपको बचना चाहिए और ऐसे मिस्त्री से भी आपको बचना चाहिए जो कि सही तरीक़ा से आपको घर बना करके ना दे रहे हों। फिर मिलते हैं, नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।